दोस्तों आज हम बात करेंगे वीडियो को एडिट करने के बारे में क्योंकि अगर आपकी वीडियो में आपने शूट करते टाइम उतना एफ़रेट नहीं लगाए है लेकिन अगर आपने पोस्ट प्रोडक्शन में यानि कि एडिट करते वक्त अपनी पूरी जान लगा दिय कीए तो यहां वीडियो में दंखंवाली बात आडियंस को नजर आएकटगे और जादा ओडियंस एटेंशन मिले आपको ज्यादा देखी जाएगे आपकी वीडियो और यूटियूब पर ग्रो करने का एक फंडा है कि जेशी जादा ज्यादा ओडियो को बूस्ट करेग के YouTube और उतने ज्यादा उस पर आप यहां पर एडिट तो सभी करते हैं अपनी वीडियो को लेकिन मैं बहुत सारे चैनल जब रिव्यू करता हो तो मुझे पता चलता है कि बहुत सारे लोगों को एक्चुल में पता ही नहीं कि सही में वीडियो कैसे अडिट करते हैं आज की इस वीडियो में आपको पांच टिप दूँगा जिनसे आपकी अडिटिंग बहुत ज़्यादा नेक्स्ट लेवल की हो सकती है और पांच ऐसी मिस्टेक के बारे में भी बताऊंगा जो आपको आपको यहां पर मिलता रहता है नमस्कार दोस्तो मैं हो योगी योगेंद्र आप देख रहे है टेखनिकल योगी नो ड्रामा नो क्लिक बैट अल इट है दोस्तो मैं आपको एक चीज़ पहले ही किलिर कर देता हूं मैं खुद कोई बहुत बड़ा प्रोफेशनल एडिटर नहीं हूं लेकिन मुझे यूट्यूब पर वीडियो क्रियेट करते हुए काफी टाइम हो गया पांस साल से जदा टाइम हो गया है दाई अज्जार से जदा मैं अलग-अलग टाइप की वीडियो क्रियेट कर चुका हूं तो अपना एक्स्पिरियंस आपके साथ सेयर कर रह किसी भी तरह का कोई ऐसा वीडियो बनाते हैं जो आप आउट में जाके शूट करते हैं तो आप एक शॉर्ट इंट्रो बना सकते हैं 15-20 सेकंड का स्टार्टिंग में जो बहुत अच्छा सिनेमेटिक होना चाहिए तो इससे क्या होगा कि वह जो इंट्रो होगा ना वो एक हुक क्रिएट करेगा ओडियंस की नजर में किया इसकी क्वालिटी बहुत नेक्स्ट लेवल की है मैं भी जब अपने विलोग बनाता हूँ तो इस टार्टिंग में 15-20 सेकंड का एक इंट्रो जो है वो काफी कमाल का बनाने की कोशिस करता हूँ और अगर आप इंफॉर्मे करते हैं कीु आप विडे के एडिटिंग में डालोगे तो आपकी जो वीडियो है वो जादा देखिए इससे आपकी जो वीडियो है उसमें इंगेजमेंट जाद आएगा ज्यादा वाष्ट भी मिलेगा अब वह क्या क्या कर सकते आप लगा सकते लिगने इमेज उझे कर सकते इसके अलावा भी आप को प्ले इमेज फोटेज अन्हें आप Visual कर सकते हैं लेकिन वो करें relevant जिसकी हम बात कर रहें वही यूज करें जैसे माल लीजिए मैं कोई वीडियो बना रहा हूं और मैं यह कहता हूं कि यह करने से आपका चनल काफी ज्यादा ग्रो हो सकता है तो आपने देखा ना ग्रो का मैंने element यहां पर यूज किया इस तरीके से आप element यूज करेंगे तो लोगों की जो नजरेनों के समय नहीं नहीं चीज़े बार बार आएंगी तो आपका जो ओडियेंस रिटरेंस ने वो बढ़ता चला जाएगा अब यहां पर जो तीसरा टिप है मेरा वो यह एक ही जब आप एडि यह जो आपने वीडियो देखा यह विदाउट टाइम रिमैपिंग था बोरियत सा लग रहा होगा ना आपको अब इसी फुटेज को मैं टाइम रिमैपिंग करके आपको दिखा देता हूँ इसके लावा आप आरजी भी ग्लिच इफेक्ट यूज कर सकते हैं इसके अलावा आप की फ्रेमिंग कर सकते हैं इसके लावा जाप सिनेमेटिक इंट्रो बना रहे हैं सिनेमेटिक सोट दिखा रहे हैं ड्रोन सोट दिखा रहे हैं तो आप ब्लैक बार का यूज कर सकते हैं और यहां पर अगर अगर आप इस तरह से करते हैं, तो आपकी जो iJ deux think है जो आपकी cinematic सोट हैं, वो next level के लगते है और आपकी जो IJ deux think हैं वो काफी कमाल की लग जाती है और यहां पर मेरा जो चोथा टिप है, वो ये कि आप music use तो बहुत सारे लोग क्यों वसील का मूंड अलग होता है और लेकिन वह जो मूजिक करते हैं उससे वह जो फील ऑना रोट आ थाई न वीडियो में वह नहीं आता है अब आप कर गए किस को में कैसे समझ सकते तो चलिए मैं आपको ऐसा एक footage दिखाता हूँ जिसके अंदर wrong music यूज़ किया गया है अब आपने देखा इस footage के अंदर मैंने wrong music यूज़ किया है तो यह ज़्यादा अच्छा नहीं लगा आप मैं आपको right music mood के हिसाब से यूज़ करते हूँ दिखाता हूँ और इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता चलेगा कि actual में mood के हिसाब से right music कैसे चूज़ करते है अंत में जो बात आती है वो आती है हमारा पांच वा पॉइंट और यह जो पॉइंट है यह बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा कमाल का लगता है अगर आप इसको यूज़ करते है अपनी वीडियो में और यह है color correction और color grading देखे दोनों चीज़े अलग अलग है कुछ लोग दोनों को एक ही समझते है लेकिन दोनों अलग है एक होता है color correction आपने आउट में कोई वीडियो सूट के आउट डॉर में आप व्लॉग करते हैं या कोई भी डॉकुमेंटर कर रहे है कुछ भी तरह का वीडियो बना रहे है उसमें जो color actual हमें दिखने चाहिए वो camera ने record नहीं किये तो हम उसे correct कर देंगे correct करने के बाद वो color जादा अच्छे लगेंगे इसके बाद क्या होता है कि हम उसको color grade करें color grade का मतलब यह कि जो वीडियो है उसके एक theme होती है जैसे आप तील औरेंज टिंट दे रहे हैं जो भी आप कोई भी theme जो होती है color grading उससे पहले लेकिन आपको color correction करना चाहिए तो य हमको हमेशा avoid करनी चाहिए सबसे पहला जो लोग green skin पर video shoot करते चाहो educationally video बना रहे हो चाहो किसी भी तरह का video बना रहे हो light का proper use नहीं करते और जब light का proper use नहीं होता और थोड़ा chroma key को भी अच्छे से use नहीं करते refine use नहीं करते तो क्या होता है आप देखे जैसे यह बंदा अब इस बंदे के चारो तरफ जैसे मालो मैं ही मालो suppose मैं green skin पर shoot कर रहा हूँ तो चारो तरफ greenness दिखाई देगा एक outline दिखाई देगी जो बहुत ही ज़्यादा awkward लगता है तो आप chroma की जब भी use करें आप इस पर ध्यान रखें कि editing में में chroma की बहुत अच्छे से clear गरनी है ताकि किसी को लगे भी नहीं कि एक chroma पर suit हुआ है तो वह ज़्यादा रिफाइन उसे कर सकते हैं अगर आपके चारो तरफ किसी भी जो आपका subject उसके चारो तरफ अगर green outline दिखाई देगी तो वह बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा दूसरी यहाँ पर जो mistake है वो आपका dialogue है और आपने एक minute का डायलोग एक की बार में बोल दिया उसमें कोई ना mood change हुआ ना visual change हुए ना angle change हुआ कुछ भी change नहीं हुआ तो वो boring feel कराएगा आपकी audience को अगर आपका ऐसा कोई dialogue है जो एक minute का है चार्ली सेकंड का है तो आप उसको टुकडों में कर सकते है मा जो audience आपको देख रहे हुआ उसके सामने बार बार एंगल चेंज होगा चीजे चेंज होगी आपका mood के साफसी जो footage चेंज होगी तो वो क्या होगा कि आपको engagement को बढ़ा देगा आपकी video को ज्यादा time तक देखेगा और आपका watch time भी ज्यादा gain होगा तीसरी जो mistake है यह बह 100% avoid आपको करना ही चाहिए ओडियो जो है ना उस पर काम नहीं करते वीडियो में आपने कैसी वैडिटिंग के बट ओडियो में भी आपको काम करना पड़ेगा ओडियो को normalize नहीं करते लोग जिसको करनी चाहिए जब भी आप edit करने वीडियो तो audio normalize जरूर से जरूर करें और हाँ audio में अगर noise है तो noise को भी reduce करें अगर उसमें noise है तो आपको visual कितना भी अच्छा हो लोग सुनेंगे नहीं और वीडियो पे पूरा engagement नहीं मिल पाएगा audience retention अगर आपको बढ़ानी है तो audio को आपको normalize भी करना है और audio में जो noise है उसको भी reduce आपको करना पड़ेगा चोती यहाँ पे mistake है कि बहुत सारे लोग video को edit करके सिधर डाल देते हैं YouTube पर बट ऐसा आपको नहीं करना चाहिए आपको देखना चाहिए कि आप वीडियो के सासत अपने चल को भी as a brand लेके चल रहे हैं और जब as a brand लेके आप चल रहे हैं तो वहाँ पे आपको अपने social media क icons भी कही ना कहीं तो place करना ही चाहिए पूरी video के अंदर कहीं भी करें आप Instagram के, Facebook के, Twitter के इस तरह के social media icons के साथ अपना URL आपका social media का वो कही ना कहीं place कर देंगे तो आपके वहाँ पे भी follower increase हो जाएंगे और आपकी video में वो अच्छे भी लगेंगे इसके लावा यहाँ पे 5 आच भी जो गलती है वो यह है कि आप low bit rate के अंदर video को export करते हैं और जब low bit rate के अंदर video export होती है तो उसके YouTube पे आने के बाद quality बहुत बेकार हो जाती है और आपको लगता है यह इतना अच्छा video बनाया था बट quality खराब हो गई और यह सिर्फ छोटे से लालच में हम करते है हमें लगता है कि अगर हम bit rate हाई रखेंगे तो हमारी video की जो GB है जो उसका वज़न है वो ज्यादा हो जाएगा तो भाई ज्यादा GB के अगर वीडियो है तो आप ज्यादा GB के upload करें बट bit rate कम ना करें अगर आप bit rate कम करेंगे low bit rate में export करेंगे तो quality बिल्कुल बेकार हो जा अगर आप कौन सी जो है रेजुलेशन में शूट कर रहें 4K में, 2K में, 1080p में, 720p में तो कितनी bit rate पर वो video होनी चाहिए तो इन सब चीजों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो आपकी editing काफी अच्छी होगी और लोग ज्यादा देर तक आपकी वीडियो को देखेंगे बेल पर पहली बार आए सबस्काइब परने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा के ओल पर गिलिक करें ऐसे content आपको यहाँ पी मिलते रहेंगे चलिए मिलता एंगली वीडियो में एक नए टोपिक के साथ तब तक के लिए जैए